दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे defence and sports army. Friends, आज मैं आप लोग के लिए एक न्यू खबर लाया हूँ और आप लोग के लिए एक मतलब बढ़िया खबर है आप आप सभी के लिए कि ASSAM RIFLES में अब तक जो भी वहाँ पर प्रोसेस हुआ है उनकी पूरी डिटेल मेरे पास आ चुकी है। अब मैं आप लोग को आसानी से क्लियर कर सकता हूँ कि कल आपका फिजिकल के साथ साथ वहाँ पे क्या क्या हुआ है। तो दोस्तों वीडियो पे आप लोग बने रहो, आप लोग के लिए वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि अब तक काफ़ी सारी वीडियोस वायरल हुई हैं हम हम मतलब यूट्यूब पे, तो हम लोग को पता नहीं चल पा रहा था कि आखिरकार ASSAM RIFLES में वहाँ पे हो क्या रहा है। फ्रेंड्स, अभी तक जहाँ तक मुझे पता चला है दोस्तों, बहुत क्लियर बात पता चली है मेरे को सिलचर सेंटर से। जो बच्चे टेक्निकल की भर्ती देखने गए थे वहाँ पे सिलचर सेंटर में, उनसे मेरे की एक लड़के से बात हुई है। उसने मुझे बताया दोस्तों कि कल जिन बच्चों का फिजिकल क्लियर हो गया था उनका रात में वहाँ पे TRADE TEST हुआ है। तकरीबन रात में डेढ़ सौ बच्चों का TRADE TEST वहाँ पे किया गया है। ठीक है दोस्तों, रात में बच्चे दस बजे तक सेंटर में ही थे। और सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि जो बच्चे TRADE TEST में पास हो रहे हैं उनको वहीं पे MEDICAL का डेट दे रहे हैं दोस्तों। मतलब आप लोग का TRADE TEST के जस्ट एक दिन बाद ही आप लोग का MEDICAL कर दिया जाएगा। आपको उधर से वापस आने की कोई ज़रूरत नहीं है। कम से कम आप आप लोगों को कम से कम वहाँ पे चार दिन रुकना पड़ेगा। अगर आप वहाँ पे फिजिकल देने जा रहे हो तो एटलीस्ट आप लोग को चार दिन तो रुकना ही पड़ेगा। ये आप लोग सोच के जाओ कि अब आप लोग के फिजिकल के साथ साथ आप लोग का physical, document verification, TRADE TEST और MEDICAL, ये चारों चीज़ें आपकी एक साथ हो जाएंगी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये सबसे बड़ी खबर आ रही है ASSAM RIFLES में। आज से पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ था। ये इस साल पूरा सिस्टम चेंज हो चुका है ASSAM RIFLES में और ये कोविड को देखते हुए ऐसा किया गया है दोस्त। मैं बता रहा हूँ कि अब आप लोग का TRADE TEST के बाद आप लोग को MEDICAL की डेट मिलेंगी। जो बच्चे TRADE TEST में क्वालिफाई हो जाएंगे उनको MEDICAL डेट मिल जाएगी और उनका वहाँ पे MEDICAL होगा। और MEDICAL में जो बच्चे पास होंगे उनको रिटन एग्जाम का एडमिट कार्ड मिलेगा और फिर उनको वहाँ से भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों सबसे बड़ी खबर आ रही है। और दोस्तों अब मैं आप लोग को बता देता हूँ कि कल जो सेंटर दीपू सेंटर में जिन लड़कों का कल फिजिकल हुआ था, तो दीपू सेंटर में दोस्तों मैं बता देता हूँ कल क्लर्क और पीए वालों का फिजिकल हुआ था। तो रात में तकरीबन मैं बताता हूँ साढ़े सात बजे से उनकी टाइपिंग स्टार्ट हो गई थी और टाइपिंग में काफ़ी सारे लड़के रिजेक्ट हुए हैं। और जो बच्चे रिजेक्ट हुए हैं उनको तो उन्होंने बाहर किया है, लेकिन जो बच्चे पास हुए थे उनको उन्होंने सेंटर में उन्होंने रखा और उनके लिए दोस्तों वहीं पे कुछ फैसिलिटीज़ थी ठहरने के लिए सेंटर के अंदर ही। तो दोस्तों जो बच्चे पास हुए हैं, हालांकि उनसे तो मेरी कोई बात नहीं हुई है, फेलियर कैंडिडेट से मेरी बात हुई थी तो वो मेरे को बता रहे थे कि TRADE TEST काफ़ी हार्ड हो रहा है वहाँ पे। और एक तो सबसे बड़ी बात है कि दीपू में जो फिजिकल है सबसे हार्ड हुआ है अब तक का, और TRADE TEST भी बहुत हार्ड लिया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप अपनी पूरी तैयारी करके जाएं। नॉर्मल कैंडिडेट जिनकी कोई तैयारी ना है तो उनको मैं सजेशन करूंगा कि ना जाएं, इससे अच्छा वो, क्योंकि इतना हार्ड, उम, आज से पहले तो नहीं हुआ था और इतना टॉप क्लास का वहाँ पे टाइपिंग हो रही है दोस्तों। अभी बिल्कुल सबकी वहाँ पे हालत ख़राब है। और आज दोस्तों जो बच्चे टाइपिंग टेस्ट में क्लियर है उनको वहाँ पर MEDICAL DATE का टोकन दिया जाएगा दोस्त। और आज मैं बता दूँ तो आठ बजे, ठीक आठ बजे आप लोगों का वहाँ पे TRADE TEST है। जो जिन बच्चों ने कल दीपू में अपना फिजिकल क्लियर किया है उनका आज आठ बजे फिर से टाइपिंग टेस्ट है वहाँ पे, क्योंकि कल मैं बता रहा हूँ ना, कल डेढ़ सौ बच्चों का ही वहाँ पे कल टाइपिंग हो पाया, क्योंकि रात के दस बज गए थे और दस बजे के बाद वहाँ पे उन्होंने अपना प्रोसेस बंद किया था। और आज फिर से आठ बजे से उनका टाइपिंग टेस्ट प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आप, आप लोग को मैं ब-, बता रहा हूँ कि इस बार तो मतलब जैसा कि कहते हैं ना कि कुछ अलग ही हो गया। इस बार बिल्कुल भी आप लोगों को कहीं नहीं जाना, आप फिजिकल देंगे, TRADE TEST हो जाएगा आपका वहीं पे, सेम डेट आप लोग का MEDICAL हो जाएगा, उसके बाद आप लोग को रिटन एग्जाम का एडमिट कार्ड वहाँ पे भेजेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका सेम डेट में दोस्तों कर रहे हैं, एकदम सेम टू सेम जैसे आपने फिजिकल आपने क्वालिफाई किया, आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना वो लोग स्टार्ट कर देंगे। अपने ऑल डॉक्यूमेंट्स आप लोग ले करके जाएं। डॉक्यूमेंट्स में आप कोई भी चीज़ की एकदम कमी ना करें और ये ना सोचें कि हम ये नहीं लेके जाएंगे तो हमें मतलब वहाँ पे कुछ वो नहीं बोलेंगे, बिल्कुल नहीं दोस्तों। डॉक्यूमेंट्स में भी काफ़ी बच्चे रिजेक्ट हो रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आ, सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया दीपू के बारे में। तो दी-, दीपू के बारे में तीन चार चीज़ें एकदम जनरल है कि वहाँ पे जो बैच बन रहा है वो साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ का बैच बना रहे हैं दोस्तों, ठीक है। दी-, अ, क्योंकि दीपू में काफ़ी सारे बच्चे फिजिकल देने आए हैं, क्योंकि वहाँ पे भीड़ ज़्यादा है, इसीलिए भीड़ को फटाफट कम करने के लिए इतना बड़ा बैच बनाया जा रहा है। अब आप लोग को बताता हूँ सिलचर में जो टेक्निकल सेंटर है, तो सिलचर सेंटर में दोस्तों सिर्फ दो सौ का बैच बन रहा है। और वहाँ पे आप लोग को पता ही है क्योंकि वो टेक्निकल सेंटर है, वहाँ पे बच्चे कम पहुँचे हैं, तो सिलचर में दो सौ का बैच बन रहा है। प्लस आप लोग का सेम डेट में ही TRADE TEST हो रहा है और आप लोग को MEDICAL DATE मिल रही है, तो आप लोग अपनी पूरी तैयारी से जाओ। उसके बाद मैं बताता हूँ कल जो फिजिकल था सिलचर सेंटर पे, वो ब्रिज एंड रोड वालों का फिजिकल था वहाँ पे। तो दोस्तों मेरी उन्हीं बच्चों से बात हुई थी जो ब्रिज एंड रोड का फिजिकल देने गए थे, उन्होंने मेरे को ये सारा बात बताया है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात तो मैंने आपको बता दी है, MEDICAL DATES भी आप लोग को मिल रही है। जो बच्चे अपना TRADE TEST qualify कर रहे हैं उनको MEDICAL DATE दे रहे हैं। और दोस्तों चैनल पे बने रहो, मेरे पास जैसी कोई भी इन्फॉर्मेशन आएगी तो मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दूंगा और आप लोग को सारी डिटेल्स दे दूंगा। तो चैनल पे दोस्तों बने रहो, लाइक सब्सक्राइब और शेयर करो। और हाँ दोस्तों एक बात और, ये जो आप लोग दीमापुर में एक मतलब देख रहे हो कि काफ़ी लड़के प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है। वो सब जो बच्चे हैं वो हमारे ASSAM RIFLES candidates नहीं हैं, वो कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि Army की भर्ती को लेकर के अपनी सरकार से मांग कर रहे हैं। तो दोस्तों इसमें, अ, हम लोग का कोई रोल नहीं है। और जो आप लोग को जो वीडियोस मिल रही है तो आप लोग उन वीडियोस को शेयर बिल्कुल भी ना करो, तो आप लोग बिल्कुल भी इस बात का ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों, जय हिंद।